पहले में सत्रा अध्याई से सुरू कुरूँगा सत्रा के तीन से मैं एक वचन पढ़ूँगा और देखिए लिखा हुआ है यहोसापात के जीवन से हम सीखेंगे हललुया मैं बात कर रहा था कि हमारे जीवनों में संगर्स होता है प्रति दिन कुछ न कुछ हम ऐसा फेस करते हैं जिसमें हम कई बारी आशाहीन हो जाते हैं डर भी जाते हैं लेकिन हम उस डर की प्रिस्तिती में जब हम परमेश्र के सामने आते हैं तब परमेश्र हमारे जिंदिगियों में क्या करता है कैसे काम करता है वो आज हम सीखेंगे हालेलुया अपने आप को उस प्रिस्तिती में रखे फिर आप सीखना उस वचन की और ध्यान देना परमेश्र का वचन क्या कहता है हालेलुया 17 के 3 में इस प्रकार लिखा है और यहोवा यहोसापात के संग रहा क्योंकि उसने अपने मूल पुरुस दाउद के आरंबिक दिनों के आदर्शुका अनुश्रण किया और बाल देउताओ की खोज नहीं की हालेलुया यह वचन हमें यह बताता है कि यहोसापात जो था वो परमेश्र का भे में मानने वाला एक वैक्ति था और अपने मूल पुरुस दाउद के वंस से यह था दाउद के पदचिनों पर यह चलता था और वचन ने बताया कि परमेश्र यहोवा इसके साथ था हालेलुया और इसने अन्य किसी देउताओं की खोज नहीं की इसने यहोवा परमेश्र की और अपने धान को लगाए रखा हालेलुया यह परमेश्र का एक अच्छा भग्त था अब 20 में हम आते हैं परमेश्र का जन है विस्वास करने वाला व्यक्ति है दृड विस्वास करने वाला लेकिन कई बार जब जीवन में प्रसितिया आ जाती है तो कई बार हट बड़ा हट हमारे जीवन में आ जाती कई बार हम थोड़े से हिल जाते है लेकिन परमेश्र कहता है अपने जीवन की इस अंगर्षों में मेरे साथ बना रहे मैं तुझे हिम्मत दूँगा हालेलुया आए हम देखते हैं क्या हुआ 20 का एक में लिखा है इसके बाद ऐसा हुआ कि मौबी और अमोनी और कुछ मूनियों के साथ मिलकर यहोसापाद से युद करने के लिए आए ठीक है कुछ यह मौबी जाती के लोग अमोनी जाती के लोग थे यह तीन जाती के लोग एक राज्य के जो राजा है इससे युद करने के लिए आए अब जो यहोसापाद का जो राज्य है वो बहुत बड़ा विसाल राज्य नहीं है बहुत कम लोग है इसके उसमें ठीक है इसकी राज्य में बहुत कम लोग है लेकिन इस चोटे सी भीड से इस चोटे से जो समू के लोगों से 3 समू के लोग इससे लड़ाई करने के लिए आते हैं कितने समू के लोग हैं? ठीक है? तो ये कौन-कौन है? मुआबी, अमोनी और मुनीयो ये जो ये लोग تھे ये जाती-इस-जाती के लोगी कठ्था होकर यहोसापात से लड़ाई करने के लिए आते हैं, उसके राज्य पर कबजा करने के लिए आते हैं, ठीके, तो क्या होता है, दो में लिखा है, तब कुछ लोगों ने आकर यहोसापात को बताया, समुद्र पार, अर्थात सिर्या देश से एक बड़ी भीड, तुझ पर चड़ा के उपर चढ़ाई करने के लिए आ रही है ठीक है तब क्या होता है जब राजा ने सुना कि बहुत बड़ी बीड़ आ रही है क्या होता है तीन में लिखा है तब यहोसापाद दर गया क्या हुआ यहोसापाद डर गया डर स्वभाविक बात है स्वभाविक चीज हम भी कई बार डर जाते हैं डर जाते के नहीं डर जाते हैं यहोसापाद भी डर गया हमारे जीवनों में भी कई बार ऐसी प्रस्तिया आती है जिनको देखकर हम डर जाते हैं है मैं अब क्या करूँ अब क्या होगा कैसे में इससे बाहर निकलू, कैसे में इसका सामना करूँ हम डर जाते हैं बिमारी आ गई डर जाते हैं इलाज करवाना है, पैसा कहां से आएगा डर गए, पता नहीं कुछ हो ना जाए ये ना हो जाए डर जाते हैं कुछ और बात होगी जीवन में हम डर जाते हैं डर स्वभाव एक बात है हमारे जी उनमें आ जाता है लेकिन हम भटकते कब हैं हम गिरते कब हैं जब हम उस डर को अपने उपर काबू पाने देते हैं जब हम डर के कंट्रोल में जब हम आ जाते हैं हमारे जी उनमें गड़बड तब होती है कब होती है जब हम डर के काबू में आ जाते हैं जब हम डर को अपने उपर हावी होने देते हैं जब प्रिस्तिती जो विकड प्रिस्तिती है उसके अधीन अपने आपको हम दे देते हैं जब हम दब जाते हैं उससे हमारे जीवन में गड़ बड़ी तब होती है हम आरते तब है हम आरते तब है लेकिन यहुसापात की जिंदकी में हम देखते हैं क्या क्या उसे डर जरूर लगा लेकिन इसने क्या किया तब यहुसापात डर गया और यहुआ की खोज में अपना ध्यान लगाया यहुषा पाट डर गया और उसने यहुवा की खोज में अपना ध्यान लगाया हालेलुया प्रियो हम कई बार अपने जीवन की लड़ाई को खुद लड़ना चाहते हैं यह भी एक कारण है कि हम हार जाते हैं अपने जीवन की जो प्रिस्तिती है उसका सामना हम खुद करना चाहते हैं अपने जीवन की जो प्रिस्तिती है हम उसे अपनी सामर से हल करना चाहते हैं हम उसे अपने सामर से उसे ठीक करना चाहते हैं और जब हम यह कहते हैं मैं कर लूँगा मुझे पता है कैसे होगा मैं जा करते हैं तब परमेशर तो वहां पर है इने क्योंकि सिर्प आप यह कर लूँगा मैं कर लूँगा हम यहारते तब हैं जब अपने जीवन की प्रिस्तियों को खुद हैंडल करना चाहते हैं यहोसापात ने क्या किया ऐसी चुनोती उसके सामने है उसको लगा कि हाई अब क्या होगा यह तो नास कर देंगे हमें इतने सारे लोग हैं लेकिन उसको फटसेज के दिमाग में आया अरे मैं सेनाओं के परमेश्र यहुआ का दास हूँ हालेलुया अगर आपको उसकी सामर्थ पर भरोसा है आपका रवया यही होगा कि आप अपने जीवन की प्रिस्तिती को परमेश्र के सामने लेकर आएंगे हालेलुया हम हारते कब है जब हम प्रिस्तिती को अपने उपर काबू पाने देते हैं हम हारते कब है जब हम यह कहते हैं कि मैं कर लूँगा मैं खुद मुझे पता है कैसे होगा हम तब हारते हैं तब हम अपने विश्वास से भटक जाते हैं ऐ विश्वास के कारण फिर हम कई बार प्रभु की उपस्तिती को देख भी नहीं पाते हैं और उसके बाद हम प्रातना तो करते ही नहीं है डर ने इतना काबू कर लिया हम इदर उदर बटक रहे हैं परमेश्र के सामने कभी घुटने ही नहीं टेकते परमेश्र के सामने हम अपने जीवन की प्रस्तिती को लेकर ही नहीं जाते और फिर उसके बाद हम रोते भी हैं क्यूं हो रहा है मेरे साथ ऐसा क्यूं हुआ है ऐसा क्यूं हो रहा है मेरे साथ ऐसा इस प्रकार हम रोते भी हैं है ना लेकिन रोए लेकिन परमेशर के सामने ठीक है रोए लेकिन परमेशर के सामने इसके जीवन में जब विकट प्रिस्थिती आई यहोसापात परमेशर के खोज में अपने ध्यान को लगाया हालेलुया हालेलुया जब भी हमारे जिंदकी में विकट प्रिस्थिती हो कुछ भी हो, इस वक्त भी हम जितने लोग बैठे हुए मैंने जैसे हाथ, सब लोग ने हाथ उठाए ते कुछ ने कुछ समस्या जरूर है हम जीवन के संगर्सों से होकर गुजर रहे हैं परमेशर है हमें सामर्देने वाला हो सकता है कि वो हमें हर प्रिस्थिती से बाहर ना निकाले लेकिन उस प्रिस्थिती को सामना करने के लिए वो हमें सामर्द जरूर दे देगा हालेलुया लेकिन कब? जब हम प्रात्ना करते हैं जब हम अपना ध्यान परमेशर की और लगाते हैं जब हम अपना ध्यान परमेशर की खोज में हम लगाते हैं हालेलुया, तब वो हमें सामर्थ देता है, हालेलुया, कितनी बार हम, कितनी बार अपने जीवन की प्रस्तिती को परमेसर के सामने ले कर जाते हैं, फोन हम बहुत जल्दी उठाते हैं, फोन हम, बहुत जल्दी उठाते हैं, फोन उठाया, पास्टर जी को घुमा दिया, अच चर्ज के किसी भाई को बता रहे हैं, अच्छी बात है, एक दूसरे के लिए प्राथना करना अच्छी बात है, लेकिन क्या आपने खुद प्राथना की? क्या हम खुद प्राथना करते हैं? दूसरों को ड्यूटी पे लगा दिया, प्लीज हमारे लिए प्राथना करना, क्या ह हम गुटने टेकते हैं प्रभु के सामने हम नहीं टेकते हैं इसलिए उसकी उपस्तिती को प्राथना की सामर्थ को हम मैसूसी नहीं कर पाते हैं उसकी उपस्तिती को उसकी भरपूरी को हम मैसूसी नहीं कर पाते हैं दूसरों को ड्यूटी पे लगा दिया प्राथना करो प्र डर रहे बस डर के अंदर जखड के बैठे हुए है प्रातना करनी है विकर्ट प्रिस्थिती जिंदगी में जब आती है परमेशर के सामने जुख जाईए यहोसापात ने परमेशर की और अपने ध्यान को लगाया हालेलुया उसने यहुआ की खोज में अपना ध्यान लगाया और उसने यहुदा में पूरे राज्य में उपवास रखने की घोषना करवाई हालेलुया क्या करने की घोषना करवाई उपवास करने की घोषना करवाई हालेलुया पूरे राज्य में इसने घोषना करवा दी कि ऐसे ऐसे बात है, ऐसी प्रिस्तिती हमारे देश के उपर आने वाली है, हमें जरूरी है कि हम सब परमेश्र के सामने एकठा होकर उपवास रखे और फ्रात्सना करें, पूरे राज्य में घोसना करवा दी गई, आता है, चार में यहुदा के लोग यहुदा से सहेता पाने क के लिए एककत्र हुए, वे यहुदा के सभी नगरों से यहुदा की दोहाई देने आए, हालेलुया, घोसना होई, घोसना को सुनते ही, सारे नगरों से, यहुदा के अंदर बहुत सारे नगरों से, जितने प्रभू का भैमानने वाले लोग थे, सब इकठा होकर आ गई, क् सा बात ने परमेश्र की और अपना ध्यान लगाया और उसके जो लोग थे उन्होंने क्या किया वो इकठा होकर प्रात्सना करने के लिए आई हालेलुया वो इकठा होकर प्रात्सना करने के लिए आई परमेश्र के सामने एक सुन्दर सी बात यहां पर है कि एक अगुए ने गोसना करवाई और सब लोग एक ही गोसना में सब लोग इकठा होगे एक जगह पर प्रात्ना करने के लिए हाललुया एक अगुए के और इन जोसकी राज्य के जो लोग है इनके बीच में एक कितना सुन्दर रिस्ता हमें दिखाई देता है एक अच्छा संबंध हमें यहां पर नजर आता है इस समय बहुत सारे ऐसे लोग भी होगे हमने उनको फोन किया है कोल किया है कि हम पूरा महीन प्रात्ना के लिए मिल रहे हैं प्लीज आप लोग जरूर आईए लेकिन नहीं आए हैं सायद प्रात्ना को हलके में ले रहे हैं आलसी हो गए हैं या बस बाकी द प्रिस्तार रखने की जरूरत है, मैं अपने अगूओं के साथ में, कि जब हम प्रात्ना कर रहे हैं, तो क्या इसमें सिर्फ हमारा फायदा है? क्या मेरा फायदा है? पाच्छो जोए का फायदा है? पाच्छो मनो का फायदा है? किसका फायदा है? हम सब का फायदा है, हम सब म उनकी आत्मिक अमजोरी को दिखाता है, दिखाता है कि वो वही लोग है, वो बोलते हैं कि मुझे पता है कैसे होगा, मैं रखने वाले सायद गमन उनके अंदर है, लेकिन जैसे ही घोसना करवाई, यहूदा के लोग नहीं रुके, वो एक साथ इकठा होकर, हाललुया प्रात् पांच में लिखा है, तब यहूसापात, यहूदा की भवन में नए आंगन के सामने यहूदियों और यरुसलेम वाश्यों की सभा में खड़ा हुआ, बहुत बड़ी सभा वहां पर हो गई है, वहां पर वह खड़ा हुआ, और उसने कहा, हे हमारे पुर्वजों के परमेश यहूदा, क्या तू स्वर्ग में परमेशर नहीं है, और क्या तू जाती जाती के सब राजियों पर प्रभूता नहीं करता, तेरे हाथ में तो ऐसा बल और प्राकरम है, कि तेरा सामना कोई नहीं कर सकता, हे हमारे परमेशर, क्या तू ने इस देश के निवाशियों को अप इसमें बसकर इसमें तेरे नाम का एक पवित्रस्तान ही है कहकर बनाया कि यदि कोई विपत्ती हम पर आपड़े अर्था तलवार दंड महमारी या अकाल तो हम इस भवन और तेरे सामने क्यूंकि तेरा नाम तो इस भवन में है खड़े होकर अपने कलेश में तुझे पुकार और तुझ सुनकर हमें बचाएगा हालेलुया क्या कर रहे हैं लोग प्रात्ना कर रहे हालेलुया क्या यहोसापात अकेला प्रात्ना कर रहा है कौन-कौन प्रात्ना कर रहे हैं सभी लोग प्रात्ना कर रहे हालेलुया उन्होंने अपने अगुए के साथ मिलकर परमेशर से प्राथना की, आलिलूया उसने गोसना करवाई उन्होंने उसकी बात को माना सब próxima के लिए आया और उन्होंने अपने अगुए के साथ यहोसा पाथ राजा के साथ मिलकर परमेसर के सामने प्राथनाओं को रखाऊ एक साथ मिलकर प्राथनाओं करने लगे कई बार यहाँ पर होके भी हम यहाँ पर नहीं होते, बत्ती गुल होती है कहीं कुछ, कहीं और ही ध्यान लगा हुआ है इधर बैठे हैं, पता नहीं कहां पर मोल में गूम रहे हैं इधर बैठे हुए हैं, लेकिन सोच रहे हैं, उसने मुझे यह क्यों बोला आज उसको जाने के बाद उसको ही देखना है हम इधर होते हैं और इधर होके भी इधर नहीं होते हैं कहने का मतलब क्या है हम प्राथना सबा में जरूर आए हैं लेकिन हम यहाँ पर खड़े होके प्राथना करते भी कई वर करते नहीं है अगर आप आए हैं तो प्रात्ना कीजिए मैं ये देखता हूँ जब मैं बोलता हूँ आए प्रात्ना करें मैं बार बार बोलता हूँ कि प्रात्ना करो प्रात्ना करो वो किसी किसी के मुँख को देख के बोलता हूँ क्यों बस ऐसे खड़े होते हैं कि एक दूसरे को देख रहे होते हैं एक दूसरे के सुन रहे होते हैं क्या प्रात्ना कर रहे हैं प्रात्ना नहीं कर रहे होते हैं यह लोग अपने अगुए के साथ मिलकर परमेशा से प्रात्ना कर रहे हैं एक साथ इन्हों ने अपनी आवाज को उठाया हालेलुया देखें अपने आपको, मैं बोलता हूँ कि क्या प्राथना करने में हम सरमाते, पिता के सामने प्राथना करें, उसकी अराथना करें हम उसके बच्चे बन कर पुकारें उसको, प्राथना करें उसकी महिमा करें, हमारे लिए सोभाग्य की बात है, इस दुनिया में न जाने कितने लोग क्या-क्या किन-किन पापों में गंदगियों में पड़े होंगे, लेकिन हमारे लिए एक सोभाग यह है कि हम उसकी उपस्तिती में पाए जाते हैं, इस समय का हमें इस्तेमाल करना चाहिए, आलेलुया यहोसा पात, प्राथना कर रहा है, और घोस्तना कर रहा है सब लोग आओ, सब लोग आ भी गए, और सब मिलकर अपने अगुए के साथ मिलकर परमेशा से प्राथना यह एक चीज को दिखाता भी ये भी दिखाता है कि यहोसा पात, और इन लोगों की सोच एक सोच थी इनको पता है कि हम चुटकारा चाहिए और सब लोगों को चुटकारा चाहिए तो हमें प्रात्ना करने के जरूरत है सब लोग आ गए बुद्वार के दिन हम बुद्वार के दिन प्रात्ना करते हैं इतनी बार संडे को कभी भी अनॉंसमेंट करना नहीं छोड़ते कि बुदवार के दिन आईए प्रात्ना करेंगे बुदवार के दिन आईए साथ बजे का समय होता है प्लीज आईए लेकिन बुदवार की प्रात्ना में बहुत सारे लोग नहीं आते पचास के चालिस पैतालि को रखना है हालेलुया और देखिए प्रात्ना में कौन कोन आए है तेरा में पढ़िए क्या लिखावाए तेरा में लिखाए और यहुदा के सब लोग अपने अपने शिशूँ पत्नियों और बच्चों सहीत यहुआ के सामने खड़े थे किन को बोलते है शिशू बच्चे जो दूद पीने वाले बच्चे होते है वो दूद पीते बच्चों को जो महिलाएं थी उन बच्चों को लेकर प्रात्ना में आई है पती पत्नी सब मिलके प्रात्ना में आए अपने बच्चों को साथ में प्रातना में लेके आए हैं यहाँ पे बहुत सारे लोग बहुत सारे नहीं पता नहीं हो भी सकता है ये कह सही है, बेटा 7.9 बज़े आऊंगे, येसा करना खाना बना के ready रिखना, जैसे उसका कम खाना बनाने जैसे दुनिया में खाना बनाने ही आया है उसको प्रात्ना के जरुत नहीं है क्या उसको प्रात्ना के जरुरत है जिस प्रकार ये लोग एक साथ छोटे सीश्वों को बच्चों को ले के आये हैं अपनी पती पतनी दोनों साथ में मिलके आये जो बड़े बच्चे उन जिन्दकी में लेकर आए हालिलुया ऐसा समर्पन हमारे जिन्दकियों को बदलता है प्रिस्तितियों को बदलता है यह सब ऐसा ही समर्पन हमारे देश को भी बदलेगा हालिलुया ऐसा समर्पन हमें चाहिए अपने बच्चों को घर पे छोड़ कि मत आया करो कोई बात नहीं बटा इसे को अरे रोएगा मम्मी तुम जाओगी ये रोएगा ऐसा करना इसको टीवी लगा कार्टून लगा के दे दिना साथ से नों कार्टून दिखाना इसको उसके बाद में आ जाओंगी लाओ अपने बच्चों को प्राथना में लेकर आओ सिखाओ उनको दूद पी ते बच्चे वो अपने साथ में लेकर आए हमारे लिए कई बारी हम जो इतने बड़े बड़े लोग है जो इतने भी नोजवान हैं और बड़े लोग हैं मुस्किल होता है ना बिश्तर पें दो पर की नीन चड़ी हुई है, सुस्ती आई हुई है, मन नहीं कर रहा है, टाइन देख रहे हैं, जाओं तो होगा, जाओं तो होगा, छे से पांच से शाड़े पांच होगे, कोई बात नहीं, दस मिनट और, उसके बाद उठूंगा, मूँ दोके जाओंगा, छे बज गए, कितना टाइम हो गया, प्रात्ना साथ बज़े न, अरे हभी तो टाइम है, कोई बात नहीं, थोड़ी देर और सो लेता हूं, आलसी, इतने आलसी हो जाते हैं, है न, और फिर उसके बाद में, अरे यारब तो टाइम हो गया, ab ने, कल जाओंगा, आपका कल कभ भी नहीं आने वाला, सुस्ति से लड़िये, प्रिस्ति से लड़िये, उठकर आईए प्रात्ना के लिए, हालेलुया, यहोसापास ने घोसना करवाई, और महीलाए अपने शिशुओं को, छोटे दूद्ध पिते बच्चों को, बड़े बच्चों को, अपने पती-पत्नी एक साथ मिलके प्रात्ना करने के लिए आए, हालेलुया, आज जितने लोग एक साथ आए हैं, ताली बजाओ एक दुसरे के लिए, हालेलुया, आपने एक बहुत अच्छा निर्णे लिया है, आपने एक बहुत अच्छा काम किया है, एक साथ परिवार के तोर पर आप प्र प्राथना कर रहे थे तब क्या हुआ चौदा में देखिए क्या लिखा हुआ है आपने देखा प्रिस्ति को समझ में आया एक बहुत बड़ी समझ्चानी के जिंदकी में आई है राजा डरा लेकिन परमेश्र की और अपने ध्यान को लगाया खुद ने प्राथना की और दू तुने पड़े होंगे सब लोग आगे प्राथना करने के लिए शिशू बड़े बच्चे पती पत्री सब एक साथ प्रभू की और देख रहें रो रहें गिड़ गिड़ा रहें प्राथना कर रहें प्रभू प्लीज हमारे जीवनों को तू बचा चोदा में क्या लिखा तब सभा के मद्य आशाप के वन्स में से यहजियल नामक एक लेविय पर यहुआ का आत्मा उत्रा हालिलुया क्या हुआ यह प्राथना कर रहे थे और वहां पर क्या हुआ परमेशर का चोदा पद के अंदर ऐसे लिखा हुआ है कि आशाप के वन्स में से यहिजियल नामक एक लेविय पर यहुआ का आत्मा उत्रा हालिलुया उन्हों ने अपने बीच में परमेशर की उपस्थिती को पाया हालिलुया जब सब लोग एक साथ मिलकर उसके अगुए राजे की लोग छोटे बच्चे बड़े बच्चे पती पत्नी सब लोग परमेशर के सामने अपने घुटनों को टेकी हुए थे रो रहे थे परमेशर ने इनकी प्रात्नों को सुन लिया और लिखा है परमेशर का आत्मा इनके बीच में उतर के आ गया उन्होंने अपने बीच में परमेशर की उपस्तिती को पाया हाललुया क्या परमेशर बदल गया क्या परमेशर बदल गया क्या वो आज भी इसी प्रकार अपने आत्मा को हमारे बीच में नहीं बेज़ता क्या वो आज भी इसी प्रकार हमारे बीज में अद्बुत काम नहीं करता वो करता है लेकिन हम क्यों नहीं देख पाते क्योंकि हम प्राथना नहीं करते है प्राथना करनी है प्राथना करनी है हालेलुया बहुत सारे लोग बोलते हैं आप प्रातना करते हो, समश्या बताएंगा आके भाई यह चल रहा है जिन्दकी में ऐसे हो रहा है, यह बात अच्छा ठीक है भाई आप प्रातना करते हो नहीं प्रातना तो नहीं करता, टाइम नहीं मिल पाता है फिर आप उस समश्या में ही रहो फिर प्रातना नहीं कर पाते हैं ये समय की बात नहीं है ये दिल की बात है प्रातना ना करना समय की बात नहीं है ये दिल की बात है अगर आपका दिल परमेश्व के साथ जुड़ा हुआ है अगर आपका रिष्टा प्रभु के साथ अच्छा है तो आप व्याकुल हो जाओगे उससे बात करने के लिए और आप कैसे ने कैसे करके समय निकाल ही लोगे ये समय की बात नहीं है समय नहीं मिलता इसलिए नहीं कर पाता, नहीं आपका रिस्ता ही उसके साथ अच्छा नहीं है ये इस बात का चिन है प्राचना करें और जब इन्होंने प्राचना की प्रभु की उपस्तिति इनके बीच में आ गई और जहाँ पर प्रभु की उपस्तिति होती है वहाँ पर क्या होता है अद्बुत काम होते हैं अलिलुया जहां पर परमेश्र की उपस्तिती होती, वहां पर क्या होता है बच्चे? वहां पर अद्बूत काम होते हैं. अलिलुया देखिए क्या हुआ? क्या कहा जब परमेश्र का आत्मा जब उनके उपर आया? क्या कहा उसने? पंदराइब उसने कहा? और उसने कहा हे समस निवाशियों किसे बात कर रहा परमेशर समस यरुसलेम के जो उसके लोग उसके चुनेवे लोग उनसे बात कर रहा है हाललुया परमेशर बात करता है जब हम प्रांथना करते हैं हाललुया क्या लिखा है उसने का है यहुदा और यरुसलेम के समस निवाशियों और हे राजा यहोसापा सुनो तुम में से तुम से यो कहता है यहुआ तुम से यो कहता है तुम इस बड़ी भीड के कारण मत डरो और तुम्हारा मन कच्चा न हो क्योंकि युद तुम्हारा नहीं परमेशर का है हललुया क्या कहा परमेशर के आत्मा ने कि दरो मत इस बड़ी भीड को देखके मट डरो इस बड़ी भीड को देखके मट डरो हललुया तुम्हारा मन कच्चा न हो क्योंकि यह युद ये लड़ाई तुम्हारी नहीं है ये युद्ध मेरा है परमेशर खुद कहता है ये युद्ध परमेशर का है हललुया आपके जीवन के जो संगर से जो समश्चाएं है जो बहुत बड़ी जो आपको लगती है परमेशर आपसे आज यही कहता है ये तुम्हारी नहीं है ये मेरी है हललुया क्या कहता है परमेश ये तुमारी नहीं है, ये मेरी है, आलेलुया, जब हम प्राचना में परमेशर के सामने अपने जीवन की प्रस्तियों को लेकर जाते हैं, अपने हालातों को लेकर जाते हैं, परमेशर हमारे दुखों को अपना बना लेता है, आलेलुया, परमेशर बोलता है, मत डर, मैं तेर साथ में हुई, ये युद्ध तेरा नहीं है ये युद्ध मेरा है एक-एक से वो यही कहता है जब हम प्राजना करते हैं परमेशर की उपस्थती हमारे बीच में आती है, अलिलूया और परमेशर अद्बुत काम करना सुरू कर देता है हालेलुया पवितरात्मा ने जो ये डरे हुए लोग थे इनको हिम्मत दी सामर्थ दी हालेलुया सामर्थ यहवा से आती है सामर्थ येशु से आती है फ्रात्ना करके तो देखो फ्रात्ना करके तो देखो सामर्थ येशु से मिलती हालेलुया हम प्रात्ना नहीं करते सुला में लिकाय कल उनका सामना करने को नीची उतर जाना देखो विसीज की चड़ाई पर से चड़ाएंगे और तुम्हें गाटे के सिरे पर यरुवेल के जंगल में मिलेंगे यहां तुम्हें लड़ना नहोगा ही यहूदा युरुसलेम ठहरे रहना हालेलुया तुम्हें लड़ना लड़ाई नहीं करनी तुम्हें ठहरे रहो हालेलुया ठहरे रहो मुझ पर विश्वास करके ठहरे रहो प्राथनाओं में ठहरे रहो विश्वास में तुम्हें लड़ाई करने की जरूरत नहीं है जद्दो जहद करने की ज़रूत नहीं है फ्राथना करो और फ्राथना में ठहरे रहो इंतजार करो हालिलुया परमेश्ण ने कहा ठहरे रहना और खड़े हो रहकर यहुआ की ओर से अपना छुटकारा देखना मन डरो और तुम्हारा मन कच्चा नहो कल उनका सामना करने को जाना क्योंकि यहुआ तुम्हारे साथ रहेगा तब यहुआ सापाथ जो डर गया था यहुआ सापाथ ने क्या किया अठारा में तब यहुआ सापाथ सिर जुका कर भूमी पर गिरा और यहुदा और यरुसलेम के समस निवाश्यों धरना नहीं है ठहरे रहना है और स्तूती करनी है बहुत बड़ी भीड है डरने की जरूत नहीं है जाओ ये बड़ा कई बारी परमेशन हमें ऐसे काम करने के लिए कहेगा जो हमें कई बार मुश्किल लगेंगे लेकिन विश्वास करके हमें आगे बढ़ना है करना है इतनी बड़ी भीड के सामने यह उसापात को बोला है जाओ तुम्हें जाना लड़ाई नहीं करना है तुम्हें क्या करना है तुम्हें अदबुत काम देखना है तुम्हें क्या करना है तुम्हें सुटकारा देखना है बस तुम्हें अदबुत काम देखना है तुन्हें मुझे बुलाया मैं आया बस तुम देखो मैं क्या करता हूँ हालिलुया क्योंकि इनोंने प्रात्ना की है क्योंकि इनोंने विश्वास किया है क्योंकि ये परमेश्वर पर निर्भर हो गए है हालिलुया और वे बड़े सविरे 20 में तकवा उठकर तकवा कि जंगल को गए वो जब जा रहे थे यहोसा पात्ने खड़े होकर हे यहूदा और यरुसलेम की निवाश्यों मेरी सुनो अपने परमेश्वर यहुआ पर विश्वास रखो तो स्थिर रहोगे हालिलुया विश्वास रखोगे तो स्थिर रहोगे तुम जा रहे हो देखने के लिए परमेश्वर के अदबुद काम को सायद तुम दर जाओ लेकिन डरना नहीं है क्या करना है विश्वास रखो तो स्थिर रहोगे खड़े रहोगे स्थिर रहोगे हालिलुया उसके नभीयों पर भरोसा रखो और सफल हो जाओ तब उसने प्रजा के साथ सम्मति करके यहुआ के सूती गाने वालों को और ऐसे लोगों को नियुत किया जो पवित्र वस्त दान करके सेना के आगये चलते वे यह कहे यहुआ का धनेवाद करो क्यूंकि उसकी करुना सदा की है और वो जब वे गाने और सुती करने लगे तब यहुआ ने यहुदा पर चड़ाई करने वाले उन अमोनियों और मोबियों और सेहर की पहाड़ी के लोगों के विरुद घात लगाने वालों को बैठा दिया अतहवे मारे गई क्या हुआ जो यहुदा पर चड़ाई करने के लिए आये थे बहुत सारे लोग यहुदा पर डर गया प्रभू के सामने प्रातना की परमेश्र की उपस्तितिन के बीच में आगई एक साथ मिलकी वो प्रातना कर रहे थे परमेश्र ने उनकी प्रातना को सुना उनको हिम्मत दी और उनको बोला जाओ अद्बुत काम देखोगे लड़ना नहीं सिर्फ जाना है और वहाँ पर जब वो गए वहाँ पर क्या हुआ परमेशर ने उनके बीच ऐसी गड़बड़ी को मचाया कि वो तीन जो अलग अलग जो लोग थे वो आपस में ही लड़के ख साथ में खड़ा था आमिन हालेलुया परमेशर उनके साथ में खड़ा था वो उसकी और नहीं जा पाए अपने परमेशर ने ऐसा कारिये वहाँ पर किया वो उनकी आखों के सामने यो जो यहोसापात के जो लोग थे उनकी सामने नास हो गई परमेशन क्या गादा लड़ना नहीं तुम्हें देखना है ठहरे रहना है और उन्होंने ठहरे ठहरे रहकर प्रभू के अद्भूत काम को अपनी आखों से देखा हालेलुया अद्भूत काम को देखा आप देखना चाहते हैं अद्भूत काम प्रात्नाओं में ठहरे रहो प्रात्नाओं में बने रहो विश् लाता है तब यहूदा यरुसलेम के सब लोग अपने अगवे यहुसापात की अगवाई में आनन्द के साथ यरुसलेम को लोटे क्योंकि यहुआ ने उन्हें उनके सत्रू पर विजे का आनन्द दिलाया था हालेलुया वो परमेश्र के द्वारा छुड़ाए गए हालेलुया वो परमेश्र के द्वारा छुड़ाए गए इन चार बातों को हम देखें इन लोगों से हम सीखते हैं इन चार बातों को हम अपने जीवन में हम लागो करें वो इकठा होकर क्या कर रहे थी वो लोग इकटाओकर प्राचना करने के लिए आए हालेलुया उन्होंने अपने अगों के साथ मिलकर परमेशर से प्राचना की और उन्होंने बीच में परमेशर की उपस्तिती को पाया और वो परमेशर के द्वारा छुड़ाए गए यही काम परमेश्टर आज भी करता है यही काम यही प्राकरम यही सामर्थ परमेश्टर की आज भी है वो बदला नहीं है जब हम एक साथ मिलकर प्रात्सना करने के लिए आए है जब हम एक साथ मिलकर प्रभू के अद्बूत कारियों को देखने के लिए आए है विस्वास कीजिए परमेशर आपकी आँखों को खोलेगा उसके अद्बत काम देखने के लिए हालेलुया आपकी जो भी प्रिस्ति क्यों ना हो खड़े हो जाए सब लोग आपके जीवन की जो भी प्रिस्ति क्यों ना हो जो भी हालात क्यों ना हो हालेलुया परमेशर ये कहता है ये तुम्हारी नहीं है ये मेरी है ये लड़ाई तुम्हारी नहीं है ये लड़ाई मेरी है मैं लड़ूँगा हालेलुया लेकिन सबसे पहले परमेशर के सामने अपने आपको सरेंडर कर दें खुद लड़ना छोड़ दें परमेश्र से कहें प्रभू मैं कुछ नहीं हूँ तो मेरा रक्षक, मेरी सामत मेरा छुडाने वाला, मेरी लड़ाई को लड़ने वाला है, मैं नहीं बलकी प्रभू, तू मेरे जीवन में कार्ये कर, हालिलुया परमेश्र के अद्बुत काम हम देखेंगे आईए, हम अपने आखों बंद करेंगे और हम प्रात्ना करेंगे